हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे dhan app में शेयरों को pledge कैसे किया जाता है। अगर आपको कभी भी मार्केट में अच्छा मोमेंटम देखने को मिल रहा है और आप लोग ट्रेडिंग करना चाहते हैं बट आपके पास में फंड अवेलेबल नहीं है और आपका पोर्टफोलियो अगर स्ट्रॉन्ग है तो उनके अगेंस्ट में आप लोग पैसा लेके ट्रेडिंग कर सकते हैं, जिसे हम लोग शेयर प्लेजिंग बोलते हैं। प्लेज करके आप लोग किसी भी सेगमेंट में, जैसे कि इक्विटी में, option trading, buying, selling, currency, commodity, किसी में भी आप लोग ट्रेडिंग कर सकते हैं। share pledge करने से पहले कुछ आपके मैं डाउट्स क्लियर कर देता हूं दोस्तों, जैसे कि आप लोग सुबह के 9 बजे से लेके और शाम के 9 बजे तक ट्रेडिंग डेज पर आप लोग share pledge कर सकते हैं। pledge करने के बाद में तुरंत आपको 15 मिनट में जो पैसा है वो आपके फंड सेक्शन में मिल जाएगा। अगर आप लोग अनप्लेज करना चाहते हैं तो सुबह के 9 बजे से लेके दिन में 3 बजे तक, मार्केट क्लोज होने से आधा घंटा पहले तक ट्रेडिंग डेज पर आप लोग अनप्लेज कर सकते हैं। वैसे अगर आपको अचानक से कभी भी पोर्टफोलियो के शेयर को सेल करने की ज़रूरत है तो आप लोग अचानक से सेल भी कर सकते हैं विदाउट अनप्लेज किए। जैसे ही आप लोग सेल करेंगे ऑटोमेटिकली आपके शेयर है वो अनप्लेज हो जाएंगे, तो इसमें भी आपकी कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं dhan app में किस तरीके से शेयरों को pledge किया जाता है, पूरा प्रोसेस। दोस्तों सबसे पहले dhan app को ओपन करेंगे। ओपन करते ही आपके सामने इसका होम इंटरफेस देखने को मिलेगा। शेयरों को प्लेस करने के लिए आपको राइट कॉर्नर पे नीचे की साइड में मनी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग मनी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको बीच में एक बैलेंस शो करेगा, गेट इंस्टेंट मार्जिन बेनिफिट लिखा हुआ आएगा। ये बैलेंस आपको आपकी होल्डिंग के हिसाब से ऑटोमेटिकली शो किया जाएगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे शो करेगा get instant margin on holdings, यानी आप लोग अपनी होल्डिंग्स पे इंस्टेंट मार्जिन ले सकते हैं। तो आपको यहाँ पे नीचे की साइड में दो ऑप्शन मिलेंगे, pledge your stocks का मिलेगा, सेकंड आपको मिलेगा discover scripts with higher margin. First option पे आप लोग क्लिक करके अपने शेयरों को pledge कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे जो एक्सप्लोर का दिया गया है, इस पे आप लोग क्लिक करेंगे दोस्तों तो अगर आप लोग कोई भी शेयर खरीदना चाहते हैं तो उसके आप लोग मार्जिन है वो चेक कर सकते हैं। कोई भी शेयर आपको आप खरीदना चाहते हैं उसके बाद में pledge करना चाहते हैं तो खरीदने से पहले आप लोग यहाँ पे डिस्कवर कर सकते हैं कि कौन से स्टॉक पे हमें कितना मार्जिन मिलने वाला है। जैसे कि हम लोग यहाँ पे एक्सप्लोर के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं दोस्तों तो आपको यहाँ पे देखिए कैश इक्विवेलेंट में आपको यहाँ पे कुछ शो करेंगे, जिसमें आपको यहाँ पे देखिए उसके नीचे में मार्जिन लिखा हुआ आ रहा है ninety percent margin, ninety percent margin, ninety percent margin, ये आप लोग चेक कर सकते हैं। हम लोग इक्विटी को ऊपर में सेलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे शेयरों को नेम शो करेंगे, जैसे कि आईटीसी में आपको 91% का मार्जिन मिल रहा है, आईसीआईसीआई में आपको यहाँ पे 91% का मार्जिन मिल रहा है। तो आप लोग शेयरों को खरीदने से पहले मार्जिन चेक कर सकते हैं कि आपको कितना मार्जिन मिल सकता है। तो हम लोग यहाँ पे फिर से इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे प्लेज योर स्टॉक्स के सामने गेट मार्जिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है शेयरों को प्लेस करने के लिए। उसके बाद में आपको यहाँ पे देखिए आपका कितना अमाउंट इन्वेस्टेड है वो आपको यहाँ पे शो करेगा और कितना आपको यहाँ पे मार्जिन मिलेगा वो आपको यहाँ पे साइड में शो करेगा। और नीचे में आपको यहाँ पे स्टॉक शो करेंगे कि कौन से स्टॉक आपने होल्डिंग में खरीद रखे हैं। जो स्टॉक्स अवेलेबल नहीं है मार्जिन के लिए वो आपको नीचे में शो करेंगे share not eligible for pledge करने के लिए, तो वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे नीचे में आपको प्रोसीड टू प्लेज शेयर दिया गया है, इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करेंगे दोस्तों, आप लोग यहाँ पे क्वांटिटी सेलेक्ट कर सकते हैं कौन से शेयर की कितने क्वांटिटी आप लोग प्लेस करना चाहते हैं। उसके बाद में आपको नीचे की साइड में जो चेक बॉक्स दिया गया है इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में कंफर्म प्लेज रिक्वेस्ट, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग कंफर्म प्लेज रिक्वेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपको अपने शेयरों को सीडीएसएल के थ्रू वेरीफाई करना है, तो डायरेक्टली आपको सीडीएसएल पे रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। आपको यहाँ पे ओटीपी एंटर करना है एंड आपको यहाँ पे वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग ओटीपी एंटर करके वेरीफाई करेंगे, आपकी प्लेज रिक्वेस्ट है वो सेंड कर दी जाएगी। तुरंत आपको 15 मिनट के अंदर अंदर आपका जो बैलेंस है वो फंड सेक्शन में अवेलेबल करा दिया जाएगा ट्रेडिंग करने के लिए। तो आप लोग अगर चेक करना चाहते हैं तो फिर से आप लोग यहाँ पे प्लेज योर स्टॉक्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और आप लोग यहाँ पे प्लेज्ड में चेक करेंगे। प्लेज्ड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे मैंने जो भी स्टॉक प्लेज किए हैं वो आपको यहाँ पे शो करेंगे। अब आप लोग बैलेंस चेक करना चाहते हैं कि हमें कितना बैलेंस मिला है, तो आप लोग यहाँ पे बैक आएंगे। बैक आने के बाद में आप लोग देखेंगे दोस्तों मेरे यहाँ पे फंड सेक्शन में कुछ बैलेंस था थोड़ा सा, और अब आप लोगों को यहाँ पे अवेलेबल फॉर इन्वेस्टिंग में कुछ ज़्यादा बैलेंस यहाँ पे शो कर रहा है। तो आप लोग भी तुरंत शेयरों को प्लेस करके और आप लोग ट्रेडिंग करने के लिए बैलेंस यहाँ पे ले सकते हैं और इन पैसे से आप लोग है वो ट्रेडिंग कर सकते हैं। अब दोस्तों आप लोग शेयरों को अनप्लेस करना चाहते हैं तो इसके लिए फिर से आप लोगों को यहाँ पे देखिए गेट इंस्टेंट मार्जिन बेनिफिट वाले सेक्शन में आपको आना है, क्लिक करना है और प्लेज योर स्टॉक्स इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे प्लेज के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे प्लेज्ड पे आप लोग क्लिक करेंगे और आप लोगों को शेयरों को सिलेक्ट करना है कि किन को आप लोग अनप्लेज करना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, इनको क्लिक करने के बाद में प्रोसीड टू अनप्लेज शेयर के ऑप्शन पे क्लिक करके और आप लोग अपने शेयरों को तुरंत अनप्लेज कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों dhan app में शेयरों को प्लेज करने का तरीका एंड अनप्लेज करने का तरीका, जो आपको मैंने सिंपल शब्दों में बता दिया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, बहुत बहुत धन्यवाद।